कैसे हो आप सब तो आज का जो वीडियो होने वाला है उसमें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा वन ब्रेंड स्किन केर रूटीन तो जो भी सारे प्रोडोक्स होंगे वह यह प्लॉम ब्रेंड के यूज करने वाली हूँ मेरे पास यहां पे सिवे खलिप बाम नहीं ह तो एक अगया प्लॉम ब्रेंड के है तो वर्ण स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चानल पेन आया है तो मेरे चानल को सब्सक्राइब कर देजा थे बेल लाइकन है उसे भीट कर दीजगा है सो एट यह लाटीफाइब नुटिफाइब नवरा यह आपलोड़ आपने कर लेए पर सारे सब्सक्राइब करनेके अपनेृ devoted अपना कर दीक और कप्रें चेंज कर लिए है तो मैं इसको ही यूज करूँ ये अपने मेक अप को रिमूफ करने के लिए तो ये मेक अप बाम है तो आपको इसको रॉब करना होता है आपके फेस्वे और ये मेक अप रिमूफ कर देता है तो मैं अब एक टीश पेपर ले रही हूँ तो आप देख सकते हैं कि एक अपने फेस पे जोगी अपलाई आप देख सकते हैं कि अच्छे रिमूफ किया मेक अप मेरा जो मैकर वाइबर टाल है वो भी मुझे मिल ले रहा है इसके लिए मैं टीश पेपर यूज कर रही हूँ अगर आप माइकर फाइबर टाल यूज करोगे ना अब अच्छे से निकल जाएगा मेक अप इसने मेरी काजल को भी रिमूफ किया या पेख सकता है तो यह वाला जो प्लम का एलुमिलेंस का जो बाम है वो काफी अच्छा है अपको थोड़ी सी कॉंटिटी लेनी होती है औ और इसके अंदर आपको है ना ग्रीन चोटे चोटे पार्टिकल्स मिल जाता है वो स्क्रब पार्टिकल्स है पर वो ज्यादा अफेक्ट नहीं करते है और मेरा हलके आतों से अपने फेस में रॉप करूँगी तो यह जल बेस्ट फेस वाशर तो यह काफी अच्छी सिफ वर्क करेगा अगर आपके वाली और एक्ने प्रून स्कीन है और यह वाली ग्रीन टी वाली रेंज अना एक्ने प्रून स्कीन वाले के लिए परफेक्ट है तो अब मैं फटा-फट से इसको रिंज आफ करूँग अब देख सकता है काफी अच्छा से इसने मेरे फेस को क्लीन कर दिया और जो भी मेकप रैसे रियू सोड़ा बहुत भी रह गया होगा ना क्लिंज इंपाम के वज़े से तो वह रिमोग हो गया होगा तो मैं नेक्स्ट अब अभी स्क्रब यूज कर रही हूं तो मैं यह प् आप चाहें बटता कि यह रिच सकती है यह पहले है यह पर नहीं सबाव ने थियू से तो पहले होड़ के वृटर की हैसे पहले सकताए है फ़ी आपल्सग रिमोज कार दिया हूंエm ब्लर सर्कुलेशन को भी इंक्रीस करता है तो फटा-फट से इसको वाश करके आती हूँ थोड़ा पानी की हैल्ब से भी थोड़ा मसाज करूँगी है और उसके बद इसको दिन्साफ कर दूँगी सो जो स्कृब्सा मैंने उसको भी रिमूफ कर दे काफी हलका फील हो रहा है अपने स्किन पर काफी फ्रेश पर लग रहा है तो नेक्स्ट अब हम फेस मास्क अप्लाई करेंगे तो मैं उनका कैलमेन और वाइटी वाला फेस मास्क यूज कर रही हूँ यह फॉर नॉर्मल ज्राइन कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए है तो मैं इसकी एक इवन सी कोट अपलाई कर दूँगी अपने फेस पे तो मैं इसको सूखने दूँगी और टैन मिनिट्स टैन मिनिट्स के पहले यह सूख जाता है तो इसके बाद हम अपना फॉर्जर स्टेप्स फॉलो करेंगे तो यह अराउंड फाइव सेवन मिनिट्स में भी सूख रहा तो मैं इसको वाशाओ कर दी है मुझे काफी अथा लग रहा रही स्किन भी काफी अच्छी लग रही है तो मेरे पास टोनर नहीं है पर फेसमिस्ट है तो में इनका प्लम रेपसी ट्वला फेसमिस्ट है इसका सिफ यह लास्ट यूजए इसके लबने इसको रखा था मना यह फिनिश हो चुका है पूरा यह थोड़ा सा मतलब स्पिल भी हो गया था इसके जो फ्रेग्रेंस अना वह काफी अच्छी है मुझे इसके फ्रेग्रेंस काफी पसंद है अगर आप यह वला ट्राय करना चाहना तो बिल्कुल ट्राय कर सकता यह काफी अच्छा और यह खतम भी हो गया मैं इसका बड़ी बॉडल जरूर बाय करूंगी क्योंकि यह काफी पसंद है काफी अच्छा तो मैं इसको थोड़ी तर अपने हाफी सूपने दूंगी और उसके बाद हम अपने फॉर्टर स्टेप्स फॉलो करेंगे तो यह मेरे स्किन में सूख चुका है तो मेरे पास मॉस्टराइजर में मेरे पास यह दो आप्छन था है तो फर्स्ट है यह ग्रीन टी वाला फ्रॉम प्लम और यह मैटिफाइंग मॉस्टराइजर है और जो दूसरा है वो 24-hour with vitamin E.E. Luminance deep moisturizing cream तो मैं यह वाला यूस पहले इसका एक डॉप पे इनफ है क्योंकि एक्स्ट्रीम्ली हाइडरेटिंग क्रिम है तो एक डॉप इसका इनफ है फेस को मॉस्चराइज करने के लिए अगर आपकी एक्स्ट्रीम्ली ड्राया ना तो भी दूप्स इनफ है तो यह मैंने अप्लाय कर दिया मुझे काफी मतलब हेवी सा फील हो रहा है मेरे फेस पे एक डॉप के बाद भी समर्ज है तो संस्क्रीम तो बनता है तो यह डे क्रीम है तो यह SPA 50 and PA++++ के साथ आती है और यह कैलमयल और वाइट टी वाला वेरियंट है इसमें सारे वेरियंट अप्लिट है तो आप अप्लिट में जाए लाइट है तो आप ट्राइग कर सकते हैं तो इसका भी मैं हलका सा लूँगी जोड़ता है इसका एक डॉप पेन आफ है तो यह जोग मेरे स्कैन का माशाज करोगी so yeah guys I am done तो मेरे पास कोई भी lip balm नहीं है तो मैं अब यहीं पर stop करूँगी तो अगर आपको कोई भी future में सेम concept के videos देखने हैं तो मुझे आप comment section में बता लिजेगा कि आपको कौन से brand का देखना है one brand makeup देखना है या फिर one brand skincare routine देखना है तो मुझे comment section में जरूर बताईएगा so yeah guys that's it तो मेरा आज का one brand skincare routine I hope कि आपको आज का मेरा जो concept है वो पसंद आया हो अगर पसंद आया हो तो make sure to hit the like button subscribe to my channel मिलती हूँ मैं आपको अगले बीए में तब देखले बाबाई, stay tuned, stay blessed